Hello friend, welcome to my channel. Friend, गले का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम इस तरीके से एक साइड से ढाई इंच की चौड़ाई नाप लेंगे। अब यहाँ से हम गले की लंबाई नाप लेंगे। तो फ्रेंड, हमें गले की लंबाई सात इंच लेना है। तो सात इंच पे हम इस तरीके से लंबाई नाप के टिक लगा लेंगे। अब हमें यहाँ से ढाई इंच की चौड़ाई नापनी है। चौड़ाई पे इस तरीके से लाइन अप कर लें। अब हमें यहाँ पे इस तरीके से लाइन अप करना है। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हमें इसमें डिज़ाइन बनाना है। तो हल्का सा नीचे की साइड से हम नोखीला सा डिज़ाइन बनाते हुए ऊपर की साइड में हम गोल शेप में आएंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड आपको गले की डिज़ाइन बना लेना है। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने गले का डिज़ाइन बना लिया है। गले की डिज़ाइन बनाने के बाद अब हम गले की कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से आपको गले की डिज़ाइन की कटिंग कर लेना है। तो फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो फ्रेंड, गले का डिज़ाइन कटने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा। अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमें नौ इंच की लंबाई नापनी है फ्रेंड। तो हम नौ इंच की लंबाई पे इस तरीके से लाइन अप कर लेंगे। यहाँ से लाइन अप कर लें। अब हम इसे कट कर लेंगे। आपको एक बराबर में बीच में से इस तरीके से कट कर लेना है जहाँ तक हमने लाइन अप किया है। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने गले की कटिंग कर ली है। अब एक उरेबी कपड़ा लेंगे डेढ़ इंच चौड़ा, और यहाँ पे इस तरीके से लगाकर हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो जिस शेप में हमारा गले का डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में इसके ऊपर हम सिलाई चलाते जाएंगे। तो फ्रेंड, अगर आपको उरेबी कपड़े की कटिंग करने नहीं आती है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं कि किस तरीके से उरेबी कपड़े की कटिंग की जाती है। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है और एक्स्ट्रा कपड़े को यहाँ से कट कर दें।
अब हमें यहाँ पे इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करना है। हल्का सा किनारे की साइड में हमारा कपड़ा दिखना चाहिए। इस तरीके से हम मार्केट जैसा रेडीमेड पाइपिंग बना लेंगे फ्रेंड। कपड़े को अंदर के तरफ में इस तरीके से फोल्ड करते जाएं और इसके ऊपर सिलाई चलाते जाएं फ्रेंड। इस तरीके से आप इस गले के डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना बकरम की मदद से। अब यहाँ पे कपड़े को घुमाने के लिए उरेबी कपड़े की हल्की सी कटिंग कर लेंगे और यहाँ से हम अंदर की तरफ फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब दूसरी तरफ में हमें इस तरीके से कपड़े को घुमाकर सिलाई चलानी है। यहाँ से हल्का सा सिलाई चला के इस तरफ घुमा लें और इसके ऊपर इस तरीके से सिलाई चला लें। तो फ्रेंड हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। तो फ्रेंड इस तरीके से हमने गले के डिज़ाइन में मार्केट जैसा रेडीमेड पाइपिंग बना लिया है। अब फ्रेंड हमें क्या करना है, डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे, इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और गले के डिज़ाइन के नीचे इस तरीके से लगाकर इसके ऊपर एक बराबर में हम सीधी सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से कपड़े को एक बराबर में सीधा कर लें। अब यहाँ से हम इस तरीके से कपड़े को घुमा लेंगे और दूसरे साइड का जो हमारा डिज़ाइन है उसे ज्वाइंट कर लेंगे इस तरीके से। दोनों डिज़ाइन को इस तरीके से आपको ज्वाइंट करके एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर देंगे।
तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने बहुत ही इजी स्टेप से इस डिज़ाइन को तैयार कर लिया है। अब इसे एक और ब्यूटीफुल सा लुक देने के लिए एक छोटा सा बकरम लेंगे। बकरम की लंबाई चार इंच है, बकरम की चौड़ाई भी चार इंच है। अब हम बकरम को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और हार्ट के शेप में हम इस तरीके से लाइन अप कर लेंगे। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद इस्त्री की सहायता से कपड़े पे आपको इस तरीके से चिपका लेना है और इसकी एक बराबर में कटिंग कर लेना है। अब गले की डिज़ाइन को साइड में रखते हैं और जो हमारा हार्ट का डिज़ाइन है इस पे हम डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे और किनारे की साइड में इस तरीके से लगाएंगे और इस तरीके से आपको सिलाई चला लेना है। तो जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम कपड़े को लगाते हुए किनारे की साइड में हम सिलाई चला लेंगे, जो कि इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजीली तैयार कर सकते हैं फ्रेंड। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। अब इस तरीके से डिज़ाइन को सीधा कर लें। एक बराबर में अच्छे से आपको डिज़ाइन को सीधा कर लेना है और किनारे की साइड में फ्रेंड हमें इस तरीके से इसे फोल्ड करना है। हल्का सा आपका किनारे के साइड में कपड़ा दिखना चाहिए और इस तरीके से इसके ऊपर सिलाई चला लें। कपड़े को हल्का हल्का घुमाते हुए इसके ऊपर सिलाई चलाएं। डायरेक्ट अगर आप इस पे सिलाई चलाएंगे तो आपका डिज़ाइन परफेक्ट नहीं बैठेगा। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला ली है। अब हम पीछे की साइड से एक्स्ट्रा डिज़ाइन का कपड़ा है जो उसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड, बिल्कुल ऐसा ही हमें एक और डिज़ाइन बना लेना है। हमें दो डिज़ाइन ऐसा बनाना है जो कि हमने बना लिया है। अब एक छोटा सा कपड़ा लेंगे, इसकी लंबाई और चौड़ाई नाप लेंगे। इसकी लंबाई ढाई इंच है और इसकी चौड़ाई भी ढाई इंच है। अब हमें कपड़े को दोनों तरफ से इस तरीके से फोल्ड करना है और इसके किनारे के साइड में हमें सिलाई चला देना है। दूसरे साइड में भी हम बिल्कुल इसी तरीके से सिलाई चला देंगे।
अब हम यहाँ से इसे सीधा कर लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमें छोटा सा बॉक्स बना लेना है चौकोर शेप में। अब सुई धागा के मदद से हम बॉक्स में चूनट बना लेंगे। तो इस तरीके से आपको बॉक्स में चूनट बना लेना है, जिससे एक हमारा फ्लावर का डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। इस तरीके से बॉक्स में चूनट बनाने के बाद अब हमें इसमें बटम लगाना है। तो हमने फ्रेंड रेडीमेड बटम लिया है, इसे यहाँ पे इस तरीके से लगाकर हम चूनट में इसे एक बराबर में लगा लेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड आपको ढेर सारी डिज़ाइन बना लेनी है। इस तरीके से डिज़ाइन बनाने के बाद अब जो हमारा हार्ट शेप का डिज़ाइन है, यहाँ पे इस तरीके से लगाकर इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। तो जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से आपको हार्ट के ऊपर सिलाई चलाना है। तो फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी इस तरीके से कंप्लीट हो चली है। अब यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और जो हमारा दूसरा हार्ट का डिज़ाइन है हम नीचे की साइड में यहाँ पे इस तरीके से लगा लेंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हमें क्या करना है, जो हमने बॉक्स वाला डिज़ाइन फ्लावर का बनाया था इसे यहाँ पे इस तरीके से लगाना है। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो चली है। Thanks for watching my video.